नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद आप सभी का फिर एक बार स्वगत करता हूँ वाइरल हैंदी यूटुब चानल के नए वीडियो में आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि किचेन की ट्रॉली आटोमेटिक ओपन होने के क्या कारण हो सकते हैं अगर आपके किचेन की ट्रॉली भी आटोमेटिक ओपन हो रही हो तो यह वीडियो आप देख सकते हैं इस वीडियो में दो प्रमुक कारण बताया गया है जिसकी वज़े से आपके किचेन की ट्रॉली आटोमेटिक ओपन हो जाती है आप वीडियो में आगे देख सकते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं कारण नमबर वन ड्रॉवर के चैनल में खराबी सबसे पहला कारण यह हो सकता है कि आपके ड्रॉवर के चैनल में कोई खराबी हो चुकी है यदि चैनल की railing किसी कारण से fix हो गई हो या किसी कारण से उसका mechanism खराब हो चुका हो तो यह trolley automatic open हो जाती है कुछ इस परकार की problem आपके पास आ रहे हो तो इस मामले में आपको trolley के channel को बदलने की अवशकता है आप अपने channel के size के हिसाब से local market से या online amazon से भी channel को खरीद सकते है channel खरीदने का link नीचे description में मिल जाएगा वहाँ पे clicker cap amazon से उस channel को खरीद के ठीक कर सकते है automatic open होने से बचा सकते है कारण number two है over weight होने का दुसरा कारण है कि आपके trolley में over weight है अगर आपके trolley में भी ज्यादा वजन रखा है जैसे कि बरतन या भोत भारी वस्तुये जो यह trolley के mechanism में दबाव बढ़ा सकते है तो उन चीजों की वज़े से भी आपकी trolley automatic open हो जाती है तो इस परिस्तिते में आपके trolley में से आप एक बार पूरा सामान निकाल के चक कर सकते है कि आपके trolley में वजन कम करने के बाद या पूरा empty करने के बाद आपकी trolley किस परकार काम कर रही है अगर वजन कम करने के बाद या पूरा ट्रॉली में से वजन निकालने के बाद आपकी ट्रॉली प्रॉपरली काम कर रही है जैसे कि आप आगे वीडियो में देख सकते है मेरे ये ट्रॉली में वजन ज्यादा होने की वज़े से बार बार उसका चैनल का जो मेकानिजम है वो आटोमेडिक ओपन हो रहा था तो इस परिस्तिते में मैंने इसका वजन थोड़ा सा कम किया उसके अंदर जो भी बरतन रखे हुए है तो आदे बरतन कम करने के बाद आप देख सकते हैं कि यह ड्रावर आटोमेडिक ओपन नहीं हो रहा है तो कुछ इस परकार आप आपके घर के भी ट्रॉली को चक कर सकते हैं उसमें बहुत सारा सामान रखा हुआ है तो आप उसमें से कुछ सामान निकालके आपकी ट्रॉली को चक कर सकते हैं या automatic open हो रही है या नहीं अगर automatic open नहीं हो रही है तो आप कुछी दिन तक इसी परकार आप यूज कर सकते है उसमें कम सामान रखे अगर उसके बाद भी आपकी trolley automatic open हो रही हो तो आपको channel को replace करना ज़री होगा अगर आपको drawer के channel को replace करना आता हो तो उसका link आपको नीचे दिया है वहाँ पे clicker cap Amazon से channel को मंगवा सकते है उसके बाद आप खुदी घर पर repair कर सकते है तो वीडियो में दीगी जानकर ही पसंद आए तो एक like ज़रूर करिए और आगे भी IC वीडियो देखना चाहते है तो मेरे channel को subscribe करिए तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में जैहिन